देखिए कोई question आपके exam में direct लड़े या ना लड़े लेकिन आपका जो graph होता है न मैं grantee के साथ बोल सकता हूँ कि यही question आपके exam में इस वर आने वाला है तो please आप लोग से request है कि इस video को अन तक देखिए क्योंकि आपके exam में graph तो आएगा ही आएगा fix है 100% है कि आपका एक graph आएगा और ओभी 5 नमबर में तो मेरे दोस्त इस video को अन तक देखो हम 4 graph का question लिए हैं और जदी इन 4 ओको आप लोग अच्छे से solve कर लेते हो तो मैं grantee के साथ यह बोल सकता हूँ कि आपका 5 नमबर fix हो गया तो चलिया ही start करते हैं जदी 5 नमबर complete करना है तो आप मेरे को 5 से 6 साथ मिनट time दीजिए आपको graph complete करा देंगे ठीक है और इन 4 question को solve करते करते तो लगा के यार graph तो कैसा भी मिलेगा न हम बना देंगे तो बिल्कुल आप बनाओगे चलो start करते हैं पहला है कि x plus y बराबर 10 और x minus y बराबर 4 का graph खीचे या graph बिदी से हल करें आपको मिलेगा ठीक है आईए हम पहला question आपको बनाते हैं क्या है x plus y बराबर 10 और x minus y बराबर 4 ये आपका question है और इसका graph हमें बनाना है तो सबसे पहले देखो ये जो हमारा x plus y है बराबर 10 इसको हम लिखेंगे कि x plus y बराबर 10 इसको हम पहला समीकरण कहेंगे ठीक है अब ये जो है ये समीकरण इसको हम second ले लेंगे x minus y बराबर 4 और ये हो गया समीकरण 2 ठीक है अब हम क्या करेंगे समीकरण 1 से चलेंगे और 1 से चल करके इसका table बनाएंगे table कैसे बनाते हैं तो आईए लिखेंगे समीकरण 1 से एक क्या है x plus y बराबर 10 अब यहाँ से देखो क्या करेंगे यहाँ से x बराबर करेंगे क्या है बराबर में 10 और यह क्या है plus बराबर में जाएगा तो minus हो जाएगा और यहाँ से इसका बनाएंगे table इस तरह से यह देखो ठीक है ये X और ये Y अब देखो इसमें रूल क्या होता है कि जिस तरह से हम Y का मान रखते जाएंगे वैसे हमारा X का मान आते जाएगा कैसे Y? तो देखो Y का मेरा मन है कि हम रखतें 3 Y का मान हमने 3 रखा तो 10 में से 3 जाएगा 7 आएगा अब ये 7 किसका मान हुआ? X का तो देखो X का भी मान आ गया अब मेरा मन है कि Y का मान रखे 5 तो आपको अगर नई सर मेरा मन चार रखने का तो चलो भाई आपका मन है कि Y का जो मान है वो हम 4 रखें, रख दिया अब 10 में से 4 जाएगा 6 आएगा 6 किसका मान है? X का तो देखो X का मान आ गया कहीं-कहीं बूक में आप देखोगे तो 3 बक्स बनाया रहता है और कहीं-कहीं 2 तो हम आपसे कहेंगे कि एक जाम में कम समय में आपको जल्दी क्वेशन बनाना होता है तो 3 बनाओगे तो थोड़ा सा दिर लएगा और ऐसा भी नहीं है कि 3 बनाओगे तो full marks मिलेगा 2 पर बनाओगे तो कम मिलेगा दोनों पर equal ही marks आपको मिलेंगे minimum आप 2 रख सकते हो maximum कितना भी रख सकते हो तो 3 रखने से क्या पायदा? ज़्यादा नंबर मिलेगा ही नहीं तो 2 पर ही काम चला लेंगे ठीक है? तो समीकरण first के लिए हमारा table बन करके तयार हो गया चलिए अब हम समीकरण 2 से चलेंगे लिखेंगे समीकरण 2 से समीकरण 2 क्या है? x minus y बराबर 4 अब देखो यहां से जदी x बराबर करेंगे तो 4 है और यह minus बराबर के side जाएगा तो plus y हो जाएगा यहां से देखो यह देखो x और यह y अब y कमान जैसे रखेंगे x कमान आते जाएगा तो मेरा मन है कि y कमान हम रख दें 2 तो 4 और 2 6 किसका मान आ गया? x का देखा? अब चलो मन करें ओ y कमान रख सकते हो आपका x कमान आते जाएगा तो समिक्रण पहला के लिए table और दूसरा के लिए table बन करके तयार हो गया अब जैसे table बन गया अब हम चलेंगे graph page पर देखो आपके exam में इस तरह का graph page मिलेगा देख रहे हो इस तरह का ये देख रहे हो graph copy आपके exam में आपको ले करके जाना नहीं है आपके teacher वहाँ पर जो exam लेंगे न वो लोग आपको देंगे ओके तो आप tension अलो लेकिन मेरे पास पता है हमारा जो graph copy है वो खतम हो गया है हमने जब video बनाने से देखा पहले तो graph copy पर पीज ही नहीं था तो कोई नहीं लेकिन आपको exam में graph page पर ही बनाना है हमारे पास अभी नहीं है तो हम क्या करते है इस पर ही आपको समझा देते हैं बात यहीं है लेकिन graph copy पर थुदा ठीक है चलिए तो आप सबसे पहले क्या करेंगे graph copy मान लेजिए है मेरा और आपको सबसे पहले axis बनाना होगा यह देखो यह हमारा x axis है और x dash इधर x होता है और इधर x dash होता है ठीक है उसके बाद यह देखो यह होता है y और यह होता है y dash और यहां मुल बिंदू होता है 0 0 ठीक है अब देखो सबसे पहले हम अपना table देखेंगे first वाला कि x में सबसे ज़्यादा मान क्या है तो 7 है तो कम से कम x में 7 तक जाना होगा तो चलो एक दो तीन चार पांच छे साथ y में सबसे ज़्यादा मान चार तक गया है तो लिखेंगे एक दो तीन चार पांच छे आगे भी बढ़ा सकते हो लेकिन हमें 4 तक ही काम है तो काम इतना में हो जाएगा इस तरह से आपको बनाने आ गया कोई दिकत नहीं है अब चलिए अब हम पहला वाला table में चलेंगे पहले table में है कि x में 7 और y में 3 एकस में 7 एकस में 7 कहां है कहां है यहां पर और y में 3 कहां है यहां पर तो इनको यहां से लाएंगे और यहां से इधर जाएंगे इधर जाएंगे यह देखो यह देखो यह देखो और यहां से इधर जाएंगे यानि हमारा इस कोने पर यह मिलेगा, यहाँ पर, क्या मिला, एक्स में मिला है साथ, एक्स को पहले लिखा रता है, और वाई में तीन, चलो, एक्स में छे, वाई में चार, यह देखो, यहाँ चलो, यहाँ चलो, और यह देखो, यह देखो, यह देखो, यह देखो, यह देख इसको लिखना जुरूरी है ठीक है अब हम क्या करेंगे अब इन दोनों को मिला देंगे ये देखो हमने इसको मिला दिया ठीक है यहीं ग्राफ पेज़ पर बनाओगे और इंज से बनाओगे तो बिल्दकुल सटीक बनता है जदी आप ऐसे page पर बना दोगे न तो समझो कि आपका एक जामना number भी काट देगा इसलिए graph page पर यह आपको जाना होगा मैं बार-बार बुल रहा हूँ बस आपको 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 यहाँ पर समझा दे रहा हूँ ठीक है चलो x में 6 y में 2 x में 6 y में 2 यहाँ पर x में 6 y में 2 यह 2 है और 6 है x में 6 y में 2 x में 7 y में 3 x में 7 और y में 3 यहीं वहाँ मिल गया तो इनको भी क्या कर देंगे मिला देंगे यह देखो यह हमारा मिल गया यहाँ पर इसका परतिछेट करती ही रेखा हो गई ठीक है तो देखो, अब यह जो line मिलाए हैं, वो समिकरण first था न, तो समिकरण first क्या था, x प्लस y बराबर 10, तो यहाँ पर लिख भी देंगे, x प्लस y बराबर 10 के लिए यह line हुआ, और x माइनस y बराबर 4 के लिए यह line, अब ऐसे बनाओ, आपके 5 में 5 नंबर मिलेंगे ही मिलेंग ठीके, बहुत यह असान है, अब सही से बनाना सीखो, कोई problem नहीं होगा आपको, ठीके, समझ मैं सबको question, किसी को कोई दिक्कत तो नहीं है, चलिए, आगे बढ़ते हैं, हम प्रश्न संख्या इसका 2 देखेंगे, 2 क्या है, प्रश्न संख्या 2 है, 2 X माइनस Y बराबर 2 और 4 X माइनस Y बराबर 4 यह है, तो सबसे पहले इसको समिकराण फर्स्ट मानेंगे, और इसको सेकेंड लिखेंगे, 2 X माइनस Y बराबर 2, यह 2 है, ठीके, 2 X माइनस Y बराबर 2 इसको अपने समिकराण पहला मान लिया, इसको दुसरा मानेंगे, तो 4 X माइनस Y बराबर 4 और यह समिकराण दुसरा हो गया, ठीके, हम क्या करेंगे, समिकराण पहले से चलेंगे, लिखेंगे समी करण first से क्या है first अपका 2x minus y बराबर 2 ठीक है अब इसका क्या आप करना है हमें table बनाना है तो सबसे पहले 2x बराबर करेंगे 2 है और यह minus बराबर के set जाएगा तो plus हो जाएगा अब यहां से x बराबर करेंगे तो 2 plus y और यह गुना कर रहा है न बराबर के side जाएगा तो भाग कर देगा अब यहां से देखो यहां से देखो यह x और यह y अब जैसे हम y कमान देंगे न हमारा x कमान आते जाएगा तो मेरा मन है कि y का मान हम दे दे 2 तो यहां रखे 2, 2 और 2 4, 4 में 2 से भाग देंगे 2 आ जाएगा, ठीक है अब आपका मन है कि sir मेरा मन है कि y का मान 4 दे दे चलो भाई, आपका बात मान लिए, हमने 4 दिया 4 और 2, 6, 6 में 2 से भाग देंगे यह हो जाएगा, 3 समीकरण 2 से, क्या है 2 समीकरण अपका, 4x-y बराबर 4, तो यहां से 4x बराबर करेंगे, तो यह 4 और माइनस इधर जाएगा तो प्लस हो जाएगा, अब x में 4 गुना कर रहा है, बराबर में जाएगा तो क्या कर देगा, बराबर में जाएगा तो भाग कर देगा, ठीक है, अब इसका हम टेबल बनाते हैं, यह x और य, y में जैसे हम मान देंगे, तो x कमान आते जाएगा, तो मिरा मने कि y कमान देदे 4, तो 4, 4, 8, 8 में 4 से भाग दे देंगे, 2 हो जाएगा, मेरा मने कि y कमान दे दे हम, 8, 8, 4, 12, 12 में 4 से भाग दे देंगे, कितना हो जाएगा, यह हो जाएगा, तीन, ठीक है, चर्तियाएं, 12, तो मेरा जो टेबल है, उबन करके complete, अब हम बनाएंगे अपना, x एक्सिस और y एक्सिस, ठीक है, यह देखो हमने, एक्सिस बनाया, यह है एक्स, यह है एक्स, डैस, और यह है y, और यह है y, डैस, यहाँ पर आपको पता है कि मुल बिंदू 0, 0 होता है, इधर जाएंगे, 1, इधर जाएंगे, 2, हाँ, यह भी आप चेक कर लो, कि हमारा x में हाइस्ट मन क्या है भाई, तीन है, तो तीन तक ह जाएंगे, लेकिन आपको मन है आगे बढ़ने का तो आगे भी बढ़ सकते हैं, ठीक है, इधर y में कितना 8 तक है न, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, और यह आठ, ठीक है, चलो, पहला टेबल के लिए, x में 2, y में 2, x में 2, y में 2, मतलब यह मिलाएंगे, यह दूनों को, तो यहाँ पर मिलेगा, यह देखो, X में 2, Y में 2 X में 3, Y में 4 X में 3, Y में 4 यहाँ पर मिलेगा यह देखो X में 3, Y में 4 अब क्या करेंगे? इनको मिला देंगे चलो, मिलाओ तो यह देखो हमारा ग्राफ बन गया चलो, अब आगे बढ़ेंगे X में 2, Y में 4 एकस में दो, वाई में चार, मतलब यह यहां आ जाएगा, ठीक है, एकस में तीन, वाई में आठ, यहां पर, यहां पर, यहां पर, ठीक है, तब इनको क्या करेंगे, यहां से इस लाइन को खिचेंगे, यह देखो, यह लाइन हमारा ऐसे बन जाएगा, ठीक है, देखा आपने तो सही से question करोगे तो आपका सारा answer सही ही आएगा ठीक है और आप लोग graph page पर बनाईएगा क्योंकि graph पर ही आपको सही होगा ऐसे बनाने में mistake हो आता है और आपके examiner number भी नहीं देता है ठीक है ना इस बात को याद रखिएगा कि जब भी graph बनाएंगे तो graph page पर ही बनाएंगे कितने बचे क्या करते हैं बनाते बनाते जिस पर सारे math केरते हैं उसी पर बना देते हैं भाई नमबर नहीं मिलने वाला ठीक है इस बात को हमेशा याद रखना है ठीक है ना चलिए आगे बढ़ते हैं तिसरा तिसरा देखो थोड़ा सा कठीन है लेकिन आप लोग सही से बनाओगे तो बन जाएगा ऐसा भी ज़्यादा कोई कठीन नहीं है ठीक है 5x प्लस 7y बराबर 50 और और 7x प्लस 5y बराबर 46 हम चलेंगे सबसे पहले इसको समिकरण फास्ट और इसको समिकरण सेकेंड मानेंगे 5x प्लस 7y बराबर यह हो गया 50 समिकरण पहला और यह 7x प्लस 5y बराबर 46 यह हो गया समिकरण दूसरा हम समिकरण एक से चलेंगे समिकरण एक से क्या है 5 x पलस 7 y बराबर 50 तो 5 x बराबर कर देंगे 50 पलस दर जाएगा तो माइनस x में 5 गुना कर रहा है दर जाएगा तो भाग कर देगा यह आ करके भाग कर दिया अब बनाएंगे टेबल ठीक है अब टेबल में क्या करेंगे सबसे पल देखो यह X रे Y ठीक है अब देखो आपको Y कमान देना है X कमान आते जाएगा तो मेरा मान है कि Y कमान हम देदे 0 तो देखो 7 से और 0 से करेंगे 0 50 में से 0 जाएगा 50, 50 में 5 से भाग देदेंगे तो 10 आ जाएगा देखा यह आ गया अब आप सोचो आप क्या देना चाहते हो मेरा मान है कि Y कमान इस बार 5 देदे तो 7 35, 50 में से 35 जाएगा तो 15 आएगा 15 5 से भाग देदेंगे तिन पाला टेबल बन करके तियार ठीक है चलो समिकरण 2 से चलेंगे शमिकरण 2 से दो क्या है साथ एक्स पलस पांच वाई बराबर 46 तो साथ एक्स बराबर 46 और यह पलस इधर जाएगा तो माइनस एक्स में साथ गुना कर रहा है बराबर में जाएगा तो भाग करेगा 5 वाई बटे 7 अब यहां से बनाएंगे यह एक्स और यह वाई वाई कमान देंगे एक्स कमान आते जाएगा तो सोचो क्या दें और ऐसा दो न कि जल्दी से हमारा काम भी हो जाए जड़ा दिर न लगे ठीक है तो बताओ क्या y कमान दिये जाए थोड़ा point में ना आए point में आएगा ना तब बहुत mistake होता है दिर लगता है question को graph को बनाने में ठीक है न तो ऐसा मान सोचो कि जल से जल भाग भी लग जाए हमारा काम भी हो जाए ठीक है जदी हम y कमान में हम 5 दे देते हैं तो 25 46 में से 25 जाएगा 46 में से 25 जाएगा तो 21 आएगा 21 में 7 से भाग दे दो 3 आ गया अब आप सोचो y कमान क्या दे कि जल्दी से मारा काम हो जाए तो मेरा मने कि y कमान इस पर हम 12 दे दे चलो भाई बढ़िया है तो 12 पाचे 60 अब 46 माइनस 6 कितना आएगा माइनस 14 माइनस 14 आएगा तो 14 में माइनस 14 में 7 से भाग दो क्या आएगा माइनस 2 आ जाएगा समझ मा या 12 पाचे 60 हो गया अब बढ़ा का साइज माइनस है तो माइनस 14 आएगा माइनस चोदह में साथ भाग देंगे माइनस दूग आ गया तो घबराना नहीं है माइनस में आ गया तो बहुत यह आसान है ठीक है टेबल बन करके तयार हो गया न अब चलो इसको हम बनाते हैं अब एक सेक्सिस एकस डैस और य और य दैस सबसे पर ने देखो ए पलस यह भी अब चलों थे जांट करते हैं वन तू थ्री आ फोर पाइब सेक्स सेवन एट नाइन टेन इलेवन टूल इधर बें चलते हैं वन टू थ्री फोर पाइब सेक्स सेवन एट 9, 10, और थोड़ा एक ड़ालते हैं, 11, और यहाँ पर 12, ठीक है, इधर चलेंगे, minus 1, minus 2, minus 3, ऐसे चलते जाएगा, minus 1, minus 2, minus 3, सबसे पहले, x में 10, y में 0, x में 10, यहाँ पर, और y में 0, मतलब यहीं पर मिलेगा, x में 10, y में 0, x में 3, y में 5, x में 3, और y में 5, यहाँ पर, x में 3, y में 5, इसको मिला देंगे, इसको मिलाएंगे, यह बनेगा गराब, और इस गराब का नाम दे देंगे, क्या था, 5x पलस 7y बराबर 50, अब इसके लिए, x में 3, y में 5, एकस में तिन वाई में पांच यहीं पर बनेगा एकस में माइनस दू वाई में बार एकस में माइनस दू यहाँ पर और वाई में बार यहाँ पर यहाँ पर यह बनेगा एकस में माइनस दू और वाई में बार अब यह क्या करेगा यहां से जाकर किस पर कट कर देगा ठीके इसका नाम क्या था साथ एक्स पलस पांच वाई बराबर छी आलिज यह देखो गराब बन करके तयार ठीके तो आपको गराब पेज पर बनाना है मैं बार बार बोल रहा हूं कि आप लोग का ऐसे पेज पर नहीं गराब को बनाना है आपको गराब पेज पर ही बनाना होगा मेरे पास नहीं था इसलिए हमने बनाया ठीके अब बाकी आपके लिए एक छोटा सा प्रशन हमने चार नमबर देते दिया ना अब इसे बना करके comment box में बताओ कि इस समिकरण के लिए क्या बिंदू होंगे और इस समिकरण के लिए क्या बिंदू होंगे चारो बिंदू comment करो बनेगा ना बिल्कुल बनेगा और आपके exam में फिक्से की आएगा तो जितना उसके अपने जाईए और दोस्तों में इसको share करिए क्योंकि ये प्रश्ण आपको इस बार पूछे जा सकते हैं आएगा ही आएगा इतना confirm हो जाओ चलो share करो जल्दी share करो आप सीखे अपने दोस्तों को भी सिखाओ जल्दी share कर दो बस आप लोग से यहीं भी नमर निवे दने थैंक्यू सो मच आपने जरूर share किया दिल से थैंक्यू